नमस्कार किशान भाईयों और बहनों स्वीट कॉर्ण और बेबी कॉर्ण लगाने का ये ऑगस्ट और सिप्टमबर महीना सही समय है और स्वीट कॉर्ण बेबी कॉर्ण साल भार लगाय जा सकता है उत्तर भारत में लेकिन दो मैना गर्मी के April और May और दो मैना ठंड के यानि कि December जैनुरी को हम avoid करते हैं बाकि किसी भी टाइम स्वीट कॉन को लगाया जा सकता है स्वीट कॉन और बेबी कॉन सबजी के तौर पे, सूप के तौर पे या स्नैक्स के तौर पे इस्तिमाल होता है और स्वीट कॉन बेबी कॉन का जो कॉब होता है उसमें प्रचूर मात्र में vitamins, minerals और fiber पाया जाता है पूसा संस्तान ने दो शंकर स्वीट कॉन वाराइटी डेवलप की है इसका नाम है पूसा सुपर स्वीट कॉन 1 और पूसा सुपर स्वीट कॉन 2 इनके बीजदर है करीब 8 kg प्रती हेक्टर और 35 से पंक्ती की दूरी 60 cm और पौदे से पौदी की दूरी करीब 25 से 30 cm रखा जाता है स्वीट कॉन करीब 20 से 24 दीन परागन के बाद तैयर होता है और पूरा तैयरी में करीब 70 से 75 दीन लग जाता है और स्वीट कॉन के मिठास करीब 18 से 20 परसंट होता है और एक अच्छी फसल से करीब 10 से 12 टन स्वीट कॉन और 25 से 30 टन हरा चारा मिल सकता है पूसा संस्तान में बेबी कॉन के एक शंकर प्रजाती विक्सित किये हैं जिसका नाम है ABSH4-1 यह एक मेल स्टेराईल बेबी कॉन है बेबी कॉन में जो पूरुश फूल उपर होता है उसका पराग कन जब बेबी कॉन का सिल्क में गिरता है तो दाना बनना शुरू हो जाता है जिसके चलते babycon का quality खराब हो जाता है लेकिन ये जो male sterile babycon हमने बनाया है इसमें पराग की त्यारी नहीं होता है इसके चलते detasseling यानि की पूरुष फूल निकालने की जो प्रक्रिया है उसकी जरूरत नहीं होता है और उसके चलते करीब 8-10,000 रुपय प्रती हेक्टर की बचत होती है इस बेबी कॉन के बीजदर करीब 30 केजी प्रती हेक्टर है और 35-50 की दूरी 60 cm और पौदे से पौदे की दूरी 15 cm रखा जाता है बेबी कॉन तैयर होने में करीब 50-60 दिन लग जाता है और एक अच्छा फसल से करीब 21-22 क्विंटल प्रती हेक्टर बेबी कॉन और करीब 25-30 टन हरा चरा मिल सकता है स्वीट कॉन और बेबी कॉन में जो अधिक समस्या है वो है फॉल आर्मी वाम के फॉल आर्मी वाम एक कीरा है जो की उपर पत्ते को काट देता है जिसके चलते वो बर नहीं पाता है तो फॉल आर्मी वाम को कंट्रोल करने के लिए इसका जो बीज है इसको फो टन्स अडो करके किमिकल आता है जो 6 ml प्रती केजी बीज में मिलाए जाता है जिसके चलते उगाई के करीब 15-20 दिन तक फॉल आर्मी वाम से इसका प्रोटेक्शन मिल जाती है बाद में कोराजन या डेलिगेट दोनों में से कोई भी केमिकल करीब 0.4 ml या 0.5 ml प्रती लीटर पानी में मिलाके उसको छेकाओ किया जाता है जिसके चलते फॉल आर्मी वाम का काफी हत्तर कंट्रोल हो जाता है बोट बेबी कॉर्ण और स्वीट कॉर्ण एक लाव दैक फसल है और प्रती हेक्टर करीब 70,000 से 80,000 रुपय की लाव हमारे किसान मंद्रों को मिल सकता है